नियुक्त करके विद्यालय में शिक्षक आएँगे और जो पुराने शिक्षक हैं नए आएँगे तो कहेंगे कि हम आए हैं बीपीएससी से, आप नियोजित हैं, हम आपसे वरीय होंगे। रोज रोज नया महाभारत होगा प्रत्येक विद्यालय। आपने तो नियमावली बनाई कि पंचायती राज नगर निकाय में जो कार्यरत शिक्षक थे उनको नियुक्ति तिथि से ही वरीयता प्रदान करते हुए सरकारी कर्मी में सम्मिलन किया गया। उन्होंने कोई इनकार नहीं किया है राज्यकर्मी का दर्जा देने, ये बात अपनी जगह ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ शिक्षक तो बहुत व्याकुल भारत हैं। शिक्षकों को जो आप निराशा और जो आपने भरोसा कायम किया है वो विलंब हो जाने से भरोसा टूटता है।
शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। यह वीडियो नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा जल्द दिए जाने से संबंधित है। इस वीडियो में शिक्षक संघ के वरिष्ठ नेता शत्रुघ्न प्रसाद सिंह के द्वारा माननीय मुख्यमंत्री को लिखे गए पत्र की चर्चा भी करेंगे और बयान का वीडियो क्लिप भी देखेंगे। जैसा कि पिछले दिनों 15 अगस्त को माननीय मुख्यमंत्री की विवादास्पद घोषणा से शिक्षकों में सब्र का बांध टूट गया है और अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने यह भी कह दिया है कि पहले बीपीएससी से परीक्षा हो जाने दीजिए। इस पर शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने कहा कि अगर ऐसा होता है तो विद्यालय में पुराने और नए शिक्षकों के बीच रोज महाभारत होगी वरीयता को लेकर, इसलिए नियोजित शिक्षकों को पहले राज्यकर्मी का दर्जा दे देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि राज्यकर्मी का दर्जा देने और बीपीएससी की परीक्षा लेने में कोई तालमेल ही नहीं है। वहीं नियमावली में भी स्पष्ट है जिसके द्वारा बहाल शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाता है तो कोई भी कानूनी अड़चन नहीं आएगी। शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने यहां तक कहा कि माननीय मुख्यमंत्री अब शिक्षकों का विश्वास खोते जा रहे हैं। शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने माननीय मुख्यमंत्री को इस विषय बिंदु पर एक पत्र भी लिखा है। तो आइए इस विषय बिंदु पर इस वीडियो क्लिप में देखते हैं कि शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने इस विषय बिंदु पर क्या कुछ कहा है।
ये मुख्यमंत्री जी को हमने कल पत्र लिखा है। इस पत्र में मैंने उन्हें बतलाया है कि राज्यकर्मी का दर्जा देने और परीक्षा लेने में कोई एक दूसरे का विरोध है ही नहीं। परीक्षा तो नए लोग दे ही रहे हैं, पुराने लोग परीक्षा में नहीं भाग लेंगे।
बहुत कम लोग जिनका सेवा अनुभव बहुत कम है, ऐसे अपवाद स्वरूप कुछ लोगों ने आवेदन दिया है। लेकिन हमारे चार लाख शिक्षक जो 20 साल, 15 साल, 16 साल, 17 साल से सेवा में हैं, उन्होंने परीक्षा के लिए आवेदन पत्र नहीं भरा है। तो आप इनको राजकर्मी का दर्जा दीजिए, परीक्षा भी लीजिए, शांतिपूर्वक परीक्षा होगी, कहीं से कोई बाधा नहीं होगी। और जब आप परीक्षा ले लेंगे तो आप नियुक्त करेंगे, नियुक्त करके विद्यालय में शिक्षक आएंगे और जो पुराने शिक्षक हैं नए आएंगे तो कहेंगे कि हम आए हैं BPSC से, आप नियोजित हैं, हम आपसे वरीय होंगे। रोज रोज नया महाभारत होगा प्रत्येक विद्यालय, अराजकता होगी,
मतलब एक कंपटीशन होगा कि आप जूनियर हम सीनियर।
हाँ, इसलिए हमने उनको दूसरा सुझाव दिया कि मध्य प्रदेश की सरकार ने भी बाजाबता अधिनियम बनाया, आपने तो नियमावली बनाई कि पंचायती राज नगर निकाय में जो कार्यरत शिक्षक थे उनको नियुक्ति तिथि से ही वरीयता प्रदान करते हुए सरकारी कर्मी में सम्मिलन किया गया। एक बहुत बड़ा आधार है आपके सामने, कोई कानूनी अड़चन है ही नहीं।
तो नीतीश कुमार ने तो विश्वास दिलाया है कि जरा ये बहाली हो जाने दीजिए, उसके बाद हम करते हैं।
यानी विश्वास दिलाया है, उन्होंने कोई इनकार नहीं किया है राजकर्मी का दर्जा देने, ये बात अपनी जगह ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ शिक्षक तो बहुत व्याकुल भारत हैं, उनको कहाँ से ये आशा हो गई कि पंद्रह को घोषणा ही हो जाएगी। उसकी एक प्रक्रिया है, प्रस्ताव जाएगा मंत्रिमंडल में, संलेख बनेगा, बाजाबता संशोधन होगा, विधानमंडल में जाएगा, इसमें अलग से विलंब लगेगा। उन्होंने अपने घटक दल जो महागठबंधन के हैं उन लोगों से बातचीत की थी और लोगों ने यह कहा था कि सकारात्मक बातचीत हुई है सरकार से, अच्छी बात है। हम लोगों ने दूसरी बात की, जो ग्यारह जुलाई को शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन में सरकार से अनुमति लेकर आकस्मिक अवकाश स्वीकृत करा करके आए, उनके विरुद्ध की गई कार्रवाई वापस कीजिए। हजार से ज़्यादा शिक्षकों पर निलंबन की कार्रवाई हुई है, वेतन की कटौती हुई है, इसको तब वापस कीजिए। हाँ निश्चित। और आप अध्यापक नियमावली में संशोधन कीजिए, पुस्तकालय अध्यक्ष, शारीरिक शिक्षा शिक्षक, शारीरिक शिक्षा अनुदेशक आपने छोड़ दिया है, यह पद पूर्व से सृजित है, कार्यरत शिक्षक है, आप उनको फिर से वहाँ पर रखिए और उनकी भी जो स्थिति अभी तक बनी हुई है उसको कायम रखिए, उनको नज़रअंदाज नहीं कीजिए। और इस तरह से शिक्षकों को जो आप निराशा और जो आपने भरोसा कायम किया है, वो विलंब हो जाने से भरोसा टूटता है, शिक्षकों में असंतोष होता है और पढ़ाई का जो माहौल बना है वह माहौल प्रभावित होता है। सरकार ठग रही है, सरकार झूठा आश्वासन दे रही है, सरकार शिक्षकों के साथ बहाना कर रही है, तरह तरह की प्रतिक्रियाएं होगी, इसको आप रोक नहीं सकते।
देखिए।